और महिला लोग अगर पुलिस के सामने जाके कंप्लेन के लिए जाते थे, बोलते थे शेख सजा शाहजहां जो है उसका जो गैंग है उसके पास से परमिशन लेके आइए आप, तब आपका एफआईआर होगा। ममता बनर्जी कल बोल रहे थे ना कि एक भी एफआईआर नहीं है, इसलिए नहीं है कि एफआईआर करने के लिए जो पुलिस होता है वो भी शेख शाहजहां के साथ एकदम मिले जुले है। पूरा पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन तृणमूल का पार्टी ऑफिस हो गया है। पुलिस के सामने ये सब होते थे। और ममता बनर्जी सिर्फ thirty percent politics, thirty percent vote के लिए खोज खोज के हिंदू महिला को उठाते थे, हिंदू महिला को सम्मान बर्बाद करते थे और कुछ नहीं, एक भी अभी तक एक भी उन्होंने स्टेटमेंट नहीं दिया। उन्होंने शेख शाहजहां अभी तक एब्सकॉन्डिंग है। कल शिबू सरदार को अरेस्ट किया, ये दोनों को अरेस्ट किया, लेकिन जो मेन लोग हैं अभी शेख शाहजहां कहां पे है, सब लोग उनका परिवार लोग उनके साथ एवरीडे बात करते हैं, लेकिन पुलिस उसको खोज नहीं पा रहे, क्योंकि ममता बनर्जी का जो आंचल है ना, आंचल के अंदर में ये लोग, ये शेख शाहजहां को रख दिया, क्योंकि सामने लोकसभा निर्वाचन है, थर्टी परसेंट का वोट चाहिए उनको, तो हिंदू महिला को जो भी हो जाए, लेकिन हम लोग तो पांच सौ रुपया दे रहे हैं ना, पांच सौ रुपया दे रहे हैं, पांच सौ रुपये में हिंदू महिला को मान इज्जत सम्मान लूट रहे हैं पश्चिम बंगाल में, सिर्फ पांच सौ रुपए में। अभी बजट में एक साइड में बजट में घोषणा किया पांच सौ से हजार हो जाएगा, और दूसरा साइड में हिंदू महिला को खोज खोज के ले रहे। और जो लोग अभी टीवी के साथ, बहुत सारा आपके जैसा मीडिया लोग वहां पे गया, महिला गया, मीडिया लोग महिला जाके घर में घर घर में जाके उसका बाइट ले रहे हैं, सब लोग एकदम पूरा कपड़ा ढक के सब लोग बोल रहे हैं कि देखिए हमारे मुख नहीं दिखाइए, क्योंकि ये जब तक हम लोग बोल रहे हैं हमारे ऊपर भी अटैक होगा। और ऐसे ही हो रहा है, सिविल ड्रेस ऐसे ही लोग पुलिस का ड्रेस में आ, आ, आते हैं और जो जो लोग को वो देख रहे हैं कि टीवी में बाइट दे रहे हैं उसका घर लूट हो रहा है। अभी अभी संदेशखाली का सिचुएशन आप समझ नहीं पा रहे कि हम लोग कहाँ पे। हम लोग सुने हैं कि आईसीएस आई आईसीएस का सुना है हम लोग, हम लोग इराक ईरान का बात सुना है, हम लोग पाकिस्तान का बात सुना है कि महिला के ऊपर कैसा अत्याचार चलते हैं। आज वही पश्चिम बंगाल में हो रहा है।